जय इंडिया स्टूडेंट, देखिए अब आपका जो है कि एग्ज़ाम सिटी और एग्ज़ाम डेट भी पता चल गया है, तो अब कम से कम सीरियस हो जाइए। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, और डेफिनेटली चुप मार के आप जितना अधिक से अधिक हो सके प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कीजिए, और साथ ही साथ ये जो वोकैबुलरी का सेक्शन इसको ज़रूर कंप्लीट करें। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, ईडियम फ्रेज की भी मैं सीरीज लगा दे रहा हूँ, antonym synonym means vocabulary English में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, करीब करीब आपको सात से आठ नंबर यहाँ से मिलता है, तो इसको ज़रूर कंप्लीट करें। और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का ये जो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चूंकि यह तीसरा वीडियो है, आपको पता है ऑलरेडी दो वीडियो हो चुका है, और मैं गारंटी लेता हूं कि जो भी मैं पढ़ाऊंगा अभी के अभी यहीं के यहीं समझा दूंगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं, पहला क्वेश्चन है कि a person who has no money to off his debts, मतलब क्या हुआ सर? देखिए डेब्ट का मतलब होता है कर्ज, यानी कि बात की जा रही है ना कि एक ऐसा व्यक्ति जो जिसके पास पैसे नहीं है अपने कर्ज देने के लिए, तो उसको क्या बोलेंगे? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इनसॉल्वेंट बोलते हैं। इनसॉल्वेंट या बैंकरप्ट भी ऑप्शन में देता है, तो दोनों सही है। बैंकरप्ट या इनसॉल्वेंट का मतलब होता है दिवालिया, ऐसे लोग जिनके पास अपना कर्ज चुकाने के क्या है, पैसे नहीं है। बाकी के ऑप्शन भी हम जरूर समझाएंगे। पुअर का मतलब गरीब होता है, डेस्टिट्यूड का मतलब होता है बेसहारा, और पॉपर का मतलब होता है कंगाल, ठीक है। देखिए जो ऑप्शन होते हैं ना वो भी वन वर्ड के ही होते हैं, इसलिए ऑप्शंस भी हम आपको समझाते चल रहे हैं। नेक्स्ट वाला देखिएगा, वर्ड्स अटर्ड, यहाँ पर लिखा हुआ है इम्पाइसली अबाउट गॉड। इम्पाइसली का मतलब होता है ना अपशब्द, यानी कि भगवान के बारे में, ईश्वर के बारे में अपशब्द जो लोग बोलते हैं उनको क्या बोलते हैं? उनको ब्लैस्फेमी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या बोलते हैं? ब्लैस्फेमी। ब्लैस्फेमी का मतलब होता है ईश्वर की निंदा करने वाला। फिलॉसफी का मतलब होता है दर्शन, और लॉजिक का मतलब होता है तर्क, अमोरल का मतलब होता है नीतिहीन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये एयरफोर्स में कई बार पूछा गया है, हालांकि जो पहला वाला हम बताए हैं वो भी पूछा गया है कई बार, और ये जो तीसरा वाला है ये भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। कई बार का मतलब कई बार, आपको ऐसे भुलवाने के लिए, ऐसे नहीं करने के लिए कि आपका ध्यान केंद्रित रहेगा, ऐसे नहीं जैसे टीचर कहते हैं ये देखो हमेशा पूछता है, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर मैं प्रैक्टिकली बात करूँगा, दो हज़ार पंद्रह से पढ़ा रहा हूँ एयरफोर्स को, और करीब करीब सात साल का एक्सपीरियंस है, आप वीडियोज़ भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, नंबर ऑफ शिप्स का मतलब क्या हुआ? शिप मतलब पानी वाली जहाज की बात कर रहे हैं ना, जो पानी वाली जहाज होती है ना उनका जो ग्रुप होता है उसको बेड़ा बोलते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में फ्लीट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर ए फ्लीट। बाकी गैलेक्सी का मतलब आपको पता है आकाशगंगा होता है, ठीक है। कंस्टलेशन का मतलब होता है तारामंडल, और ग्रुप का मतलब होता है समूह। नेक्स्ट देखिए, ये भी पूछा गया है डियर स्टूडेंट, ध्यान देंगे क्या लिखा हुआ है, one who compiles a dictionary. Compile का मतलब क्या होता है? समूह करना, मतलब संकलन करना, है ना। डिक्शनरी का मतलब होता है शब्दकोश। जो लोग शब्दकोश को बनाते हैं, जो लोग डिक्शनरी बनाते हैं, उसको लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। डियर स्टूडेंट ध्यान देंगे, लेक्सिकोग्राफर क्या बोलते हैं? लेक्सिकोग्राफर।
ठीक है ना, हिंदी में कोशकार कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी में लिंग्विस्ट दिया हुआ है, जिसका मतलब होता है भाषाविद, और लैपिडिस्ट दिया हुआ ऑप्शन नंबर सी में। लैपिडिस्ट उसको बोलते हैं ना जो लोग रत्न को काटते हैं, बनाते हैं, पॉलिश करते हैं। जियोग्राफर का मतलब होता है, क्या होता है, भूगोलवेत्ता। जियो का मतलब ही भूगोल हो गया ना, जियो से संबंधित कोई भी चीज, जियो लिखा है ना तो भूगोल से संबंधित, जैसे जियोग्राफी, ठीक है। आइए नेक्स्ट की तरफ बढ़ लेते हैं डियर स्टूडेंट। अगला देखिए क्या है, a test in which cell from diseased organs are removed and tested. क्या मतलब हुआ, एक परीक्षण जिसमें रोगग्रस्त अंगों से कोशिकाओं को निकालकर परीक्षण किया जाता है, उसको बायोप्सी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बायोप्सी। ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा। देखिए ऑटोप्सी भी पूछता है, ऑटोप्सी का मतलब होता है शव परीक्षण। क्या होता है, शव परीक्षण। ऑपरेशन का मतलब होता है चीड़ फाड़ करना या प्रक्रिया भी कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी में एम्प्यूटेशन दिया हुआ है, एम्प्यूटेशन का मतलब होता है अंग छेद, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, a small room in a big house. क्या लिखा हुआ है sir, a small room in a big house, hotel, ship etc where glasses, dishes, spoons, food etc are kept. मतलब एक बड़े से घर में ना एक छोटा सा कमरा जहां पर होटल की तरह हो, जिसमें बर्तन और ग्लासेस, डिशेस रखे हों, स्पून्स रखे हों, चम्मच रखे हों, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं ना पैंट्री। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पैंट्री का मतलब होता है भंडारा। आपने देखा होगा गांव में अभी भी लोग बोलते हैं एक भंडारा वाला घर होता है। जैसे वर्तमान में तो खैर किचन भी उसको बोल के काम चला लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में एक भंडारा शब्द है और पैंट्री भी एक शब्द है। ट्रेन में आप देखते हैं ना कि ट्रेन में एक पैंट्री होती है, उसमें लिखा होता है पैंट्री। जो ट्रेन की बोगियां होती है उसमें एक पैंट्री होती है जहाँ से खाना वाना आपको प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो पैंट्री हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ए को भी समझ लेते हैं सर, ए में क्या लिखा हुआ है, पोर्टिको लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है बरामदा। बरामदा का मतलब समझ रहे हैं, घर का सबसे पहला वाला कमरा जो ऐसे हाल टाइप का होता है, बरामदा बोलते हैं गांव में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया हुआ है सर, मेजनीन दिया हुआ है। मेजनीन का मतलब होता है मध्य स्थल, जो मध्य वाला तल होता है उसको बोलते हैं मध्य तल। अच्छा, किचन का मतलब तो आपको पता ही है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला है a foreigner who settles in a country. एक ऐसा फॉरेनर जो किसी कंट्री में सेट हो गया है, इन अ कंट्री, है ना, तो उसको प्रवासी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रवासी, इमिग्रेंट, ठीक है, ऑप्शन बी। और एमिग्रेंट बोलते हैं। इमिग्रेंट का मतलब होता है अप्रवासी। देखिए इसको याद कैसे करेंगे, दोनों में बड़ा कंफ्यूजन है, इमिग्रेंट और एमिग्रेंट। ये एमिग्रेंट है, जो लोग ना बाहर जाके बस जाते हैं उसको एमिग्रेंट बोलते हैं। इसको याद कैसे करेंगे, यहां पर ई दिया हुआ है ना, ई से एग्जिट, ई से एग्जिट, एग्जिट मतलब बाहर चले गए, जो बाहर जाके बस गए उसको इमिग्रेंट, और जो अंदर आके, जो किसी कहीं से आके ही बस गए अपने देश में, ठीक ना, किसी दूसरे देश से आके अपने देश में बस गए, वो इमिग्रेंट। इमी का मतलब इन से याद करेंगे, आई है ना तो I N इन से याद करेंगे, इमिग्रेंट एमिग्रेंट, समझ में आ गया। इसका मतलब होता है प्रवासी और इसका मतलब होता है अप्रवासी। एलियन का मतलब क्या होता है सर, एलियन का मतलब विदेशी होता है। विजिट का मतलब विजिटर, वही जो लोग विजिट करते हैं उसको विजिटर बोलते हैं।
एलियन मतलब क्या होता है, विदेशी होता है, ऐसे नहीं वो पीके वाला नहीं कि किसी दूसरे गोला से आ गए, तो भाई वो भी तो विदेशी ही होते हैं ना एक तरह से, किसी दूसरे गोला से आ जाते हैं। गोला मतलब प्लानेट, ठीक है। हाँ चलिए, doing something according to one's own free will, है ना। कुछ चीज होता है कि हम लोग दबाव में करते हैं, कुछ चीजें होती है जो लोग हम लोग जानबूझकर करते हैं, तो जानबूझकर करते हैं तो उसको विलीफाई बोलते हैं। विलीफाई मतलब जानबूझकर। लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो लोग हम लोग ओन फ्री will, अपनी इच्छा से करते हैं, अपनी फ्री इच्छा से करते हैं, मन किया तो कर दिया, तो इसको बोलते हैं वॉलंटरी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी से हो जाएगा। वॉलंटरीली का मतलब होता है अपनी इच्छा से, स्वेच्छा से बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कंपलसरीली का मतलब हो गया कि निश्चित रूप से, भाई जरूरी है, कंपलसरी है, उसको करना है आपको, निश्चित है, है ना। आ, ऐसे दबाव में भी कर सकते हैं भाई, कंपलसरी तो करना पड़ेगा, जरूरी निश्चित है, ठीक है। ऑप्शन सी सही है। और ऑप्शन बी देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है सर। ऑप्शन बी में अब्लाई जिगली लिखा हुआ है ना, अब्लाइजिगली लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है ना कि मेहरबानी से, तो मेहरबानी से नहीं, यहाँ पर फ्री वाली है तो voluntarily. Option C is right here. तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हमने लगभग आपको आठ बताए और आठों के साथ साथ ये जो चार चार है ना, आठ चौक को बत्तीस, ऐसे देखेंगे तो बत्तीस आपके वन वर्ड तैयार हो गए। तो उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। चूंकि अब तो आपका एग्जाम के लिए डेट भी आ गया है, सिटी भी आ गया है, अभी भी आप सीरियस नहीं होंगे तो कैसे होगा बताइए। दिन रात आपके लिए मेहनत की जा रही है, पीडीएफ वगैरह सब कुछ तैयार किया जा रहा है। थोड़ा सा शेयर लाइक वगैरह करते रहिए ताकि हमारा भी मनोबल बना रहे, ताकि हम अंत तक आपको चीज़ें प्रोवाइड करते रहें, ठीक है। बाकी कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं हमसे। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।